तो अगर आप भी अपने hikvision कंपनी के CCTV कैमरे को online करके अपने स्मार्टफोन में देखना चाहते हैं लाइव कहीं से भी कभी भी, तो इस video में आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप डिटेल में मिलने वाली है। जैसा कि देख सकते हैं ये hikvision कंपनी का हमारा सेटअप है पूरा और ये हमारा डीवीआर है। इसमें इंटरनेट केबल के द्वारा हमने इंटरनेट कनेक्शन दे रखा है। तो इसको online करके हम आपको दिखाने वाले हैं किस तरह से online करना है, फिर चाहे किसी भी कंपनी का आपका इंटरनेट कनेक्शन क्यों ना हो। तो इस video में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए इस hikvision कंपनी के CCTV कैमरे को online करके अपने स्मार्टफोन में देखने के लिए। तो सबसे पहले हम अपने इस hikvision कंपनी के डीवीआर को online करेंगे, जिसके लिए एक इंटरनेट केबल जो हमने अपने डीवीआर में जो है लैन पोर्ट में लगा रखी है और उस इंटरनेट केबल में इस राउटर के माध्यम से इंटरनेट आते हुए हमारे इस डीवीआर में गया है और ये हमें श्योर है कि उस इंटरनेट केबल में इंटरनेट कनेक्शन हमारा चल रहा है, नेट चल रहा है, ये आप भी श्योर हो जाइएगा। इसके बाद हमें अपने डीवीआर में लॉगिन कर लेना, पासवर्ड या पैटर्न जो भी पड़ा होगा इंटर करने के बाद लॉगिन हो जाइएगा। फिर यहाँ पे हमें सेटिंग पे आना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे आपको नेटवर्क वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको हिक कनेक्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, फिर इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर एक इनेबल का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे नीचे एक I have read का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर टिक करके ओके करना है। और कनेक्शन स्टेटस यहाँ देख सकते हैं अभी ऑफलाइन है, तो इसको हमने सेटिंग सेव नहीं की। सेटिंग को सेव करने के लिए हमें अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट करने के बाद कनेक्शन स्टेटस हमारा ऑनलाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे राइट साइड में देखेंगे वेरिफिकेशन कोड मिल जाएगा, scan the QR code, download and connect and add device. तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप को कनेक्ट कर सकते हैं इसको मोबाइल में। तो वेरिफिकेशन कोड भी यहाँ पे ऊपर मिल जाता है, इसको चाहे एडिट बटन पे क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं। वेरिफिकेशन कोड अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये वेरिफिकेशन कोड आपको तब काम आएगा जब आप मोबाइल में लॉगिन करेंगे या किसी और मोबाइल में शेयर करते हैं इस डिवाइस को online करने के लिए, तब वेरिफिकेशन कोड आपका काम आता है। तो वेरिफिकेशन कोड अपने हिसाब से हम कस्टमाइज़ करके कुछ भी इसमें रख सकते हैं। तो कोड इंटर करने के बाद कंफर्म हमने कर दिया है। अब इस सेटिंग को सेव करने के लिए यहाँ पे हमें अप्लाई पे क्लिक करना है, तो जिससे वेरिफिकेशन कोड हमारा जो है सेव हो जाएगा। जाहिर सी बात है कोई भी सेटिंग करेंगे तो जब तक अप्लाई नहीं करेंगे, ओके नहीं करेंगे, तब तक सेटिंग सेव नहीं होगी। अब हम यहाँ से बाहर आ चुके हैं। अब इसके बाद मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि जब भी आप मोबाइल पे लॉगिन करेंगे इसको online करने के लिए फिर से आपको सेटिंग पे आना है, नेटवर्क पे आना है, हिक कनेक्ट पे आना है। ये वेरिफिकेशन कोड जो आपको दिख रहा है, ये क्यूआर कोड जो दिख रहा है, यही आपको स्कैन करना है। जब आप ऐप डाउनलोड कर लेंगे वहीं से स्कैनिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो इस ऑप्शन पे आपको दोबारा पे आना पड़ेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो अब हम चलते हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे, वहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से ऐप डाउनलोड करना है, किस तरह से कनेक्ट करना है, जिससे हमारा जो ये CCTV कैमरा हमारे मोबाइल पे online चलने लगे कहीं से भी कभी भी। तो यहाँ पर अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो सबसे पहले हिक कनेक्ट ऐप हमें डाउनलोड करना है। इसके लिए हमें प्ले स्टोर ओपन करना पड़ेगा। प्ले स्टोर हम ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे सर्च पे डालेंगे हिक कनेक्ट।
हिक कनेक्ट देखिए कुछ इस तरह का आ जाएगा। फिर यहाँ पे इसको इंस्टॉल करना है, इस तरह का इसका ऐप का लोगो होगा और इसके बाद इंस्टॉल पे हम क्लिक कर देते हैं इस ऐप को इंस्टॉल करने के लिए। अब थोड़ा सा टाइम वेट कीजिएगा जब तक ये इंस्टॉलेशन पूरा कंप्लीट नहीं हो जाता है। अब यहाँ पे ये ऐप हमारा इंस्टॉल हो गया, देखिए हिक कनेक्ट का, और यहाँ पे ओपन वाला ऑप्शन शो होने लगा है। तो ओपन कर देते हैं ऐप को हम, और अब हम इसको स्लाइड करेंगे राइट साइड। फिर यहाँ पे स्टार्ट नाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, स्टार्ट नाउ पे हमें क्लिक करना है इस ऐप को स्टार्ट करने के लिए। अब यहाँ पे एग्री पे हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद कंट्री सेलेक्ट वाला ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट है, ओके कर देते हैं। अब ये ऐप हमारा ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन वाले पे ओके कर देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए ऊपर login registration add local device इस तरह का ऑप्शन आ रहा है। तो हमें यहाँ पे लॉगिंग एंड रजिस्टर्ड करना है। तो यहाँ पे लॉगिन करने के लिए आपको दो तरीके से ऑप्शन यहाँ पे शो कर रहा है। एक फ़ोन नंबर से लॉगिन कर सकते हैं, एक ईमेल आईडी से लॉगिन कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे जिस लॉगिन पे क्लिक करेंगे उसका यूज़र नेम पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन हमारा अभी लॉगिन आईडी बना ही नहीं है, तो हमें यहाँ पे रजिस्टर्ड पे क्लिक करना है। तो रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद अकाउंट बनाने के लिए एग्री पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे अपनी कंट्री सेलेक्ट करेंगे, कंट्री हमारी इंडिया सेलेक्ट है। उसके बाद यस वाले टिक पे ऊपर हम क्लिक कर देंगे कंफर्म करने के लिए। अब यहाँ पे देखिए रजिस्टर्ड वाला पेज हमारा ओपन हो चुका है। तो अगर हमें अपना अकाउंट ईमेल आईडी से बनाना है, मतलब जब लॉगिन करें तो ईमेल आईडी से लॉगिन करें, तो आप यहाँ पे इस ऑप्शन पे अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड जो है डाल के रजिस्टर्ड कर सकते हैं। और पासवर्ड किस तरीके से बनाना है यहाँ पे दिया हुआ सब कुछ आप पढ़ लीजिएगा। पासवर्ड कितने डिजिट का होना चाहिए, क्या क्या उसमें मिक्स होना चाहिए, कौन कौन सा सिंबल, ये सब कुछ डिटेल में आप पढ़ लीजिएगा। आठ से सोलह डिजिट का पासवर्ड होना चाहिए, इसमें कोई भी एक नंबर कोई भी सिंबल आप रख सकते हैं। ये चाहे आप ईमेल आईडी से बनाइए अपना जो है लॉगिन, चाहे आप फ़ोन नंबर से बनाइए, दोनों के केस में आप पासवर्ड इस तरह के आपको रखना पड़ेगा। तो ईमेल आईडी से लॉगिन बनाने के लिए सामने आपको ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपको फ़ोन नंबर से लॉगिन बनाना तो कैसे बनाना है, तो गेट सिक्योरिटी कोड के नीचे आपको registered by mobile phone number का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप फ़ोन नंबर से अपना लॉगिन बना सकते हैं। तो हमें ईमेल आईडी से अकाउंट रजिस्टर्ड करना था, इसलिए हमने अपनी वो ईमेल आईडी डाल दी जो अभी मेरे पास मौजूद है, क्योंकि इस ईमेल आईडी पे एक सिक्योरिटी कोड आएगा, तो ईमेल आईडी आपके पास मौजूद होनी चाहिए। और पासवर्ड कोई भी नया आप क्रिएट कर सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद गेट सिक्योरिटी कोड पे आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे कैप्चा कोड आपके सामने आएगा, इसको देख के फिल करने के बाद ओके कर दीजिएगा। अब यहाँ पे इंटर सिक्योरिटी कोड का ऑप्शन दे रहा है, तो ये सिक्योरिटी कोड अगर आपने ईमेल आईडी से रजिस्टर्ड किया होगा तो आपकी ईमेल आईडी पे गया होगा, और अगर आपने फ़ोन नंबर के द्वारा जो है अकाउंट रजिस्टर्ड किया होगा तो आपके फ़ोन नंबर पे एक एसएमएस के द्वारा गेट सिक्योरिटी कोड गया होगा। वो सिक्योरिटी कोड देख के आपको यहाँ पे सिक्योरिटी कोड वाले ऑप्शन पे फिल करना है।
तो यहाँ पे हम अपना सिक्योरिटी कोड इंटर कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी कोड इंटर करने के बाद फिनिश पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे अकाउंट सक्सेसफुली हमारा रजिस्टर्ड हो चुका है और लॉगिन हो गया है। रजिस्टर्ड होने के बाद जाहिर सी बात है सेम पेज पे सेम ऐप पे जो है हम अकाउंट रजिस्टर्ड कर रहे हैं तो ऑटोमेटिक लॉगिन हो गया है। आपने जिस तरीके से अकाउंट बनाया होगा, चाहे ईमेल आईडी से चाहे फ़ोन नंबर से, उसको सेव करके रख लीजिएगा। फिर यहाँ पे देखिए ऐड डिवाइस का एक ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे ऐड डिवाइस पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे हम ऐड डिवाइस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए कई तरह के ऑप्शन आपको शो होने लगेंगे। तो सबसे ऊपर जो हमारा ऑप्शन आ रहा है स्कैन क्यूआर कोड का आ रहा है, तो हमें इस स्कैन क्यूआर कोड वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अलाउ कर दीजिएगा। कई सारी चीज़ें आएंगे तो यहाँ पे सबको आपको अलाउ करते जाना है, क्योंकि ये आपका कैमरा एक्सेस करेगा, पिक्चर एक्सेस करेगा। फिर ओके कर देना है आपको। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे हमारा कैमरा ओपन हो चुका है, मोबाइल का कैमरा, जिस मोबाइल में हम सारा प्रोसेस कर रहे होंगे, और सामने हमारा CCTV कैमरे की स्क्रीन है। तो यहाँ पे हमें फिर से मेन मेनू में जाना है और लॉगिन कर लीजिएगा, चाहे पैटर्न होगा या पासवर्ड होगा, जो भी होगा उससे लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद मैंने आपको बताया था सेटिंग या कॉन्फ़िगरेशन वाले पेज पे आपको जाना है। फिर यहाँ पे आपको नेटवर्क में जाना है, फिर हिक कनेक्ट में जाना है। सेम उसी पेज पे आ जाना जहाँ पे आपको क्यूआर शो कर रहा था, जहाँ से आपने कनेक्शन स्टेटस ऑनलाइन किया था। क्यूआर के सामने जैसे ले जाएंगे, यहाँ पे स्कैन करके ऑटोमेटिक यहाँ पे सामने ले आया है ये। अब इसके बाद यहाँ पे ऐड पे हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पे अकाउंट हमारा एडिंग कंप्लीटेड हो चुका है। तो यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए नाम आ चुका है, जो डिवाइस का हमारा मॉडल नंबर है, जो भी डीवीआर का मॉडल नंबर, उसका सीरियल नंबर वो लिख के आ चुका है। चाहे तो इसको आप एडिट करके अपना नाम वगैरह दे सकते हैं। फिर उसके बाद सेव पे आपको क्लिक कर देना है। सेव पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा, इसको नेवर शो अगेन पे आप क्लिक कर सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे कैमरे अभी आपके हिडन आ रहे हैं, यहाँ पे ब्लर आ रहा है, मतलब कैमरा अभी शो नहीं कर रहा है, लेकिन कैमरा बैकएंड में दिखा रहा है। तो इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कैमरा हमारा ओपन हो चुका है। कुछ नेक्स्ट ओके का ऑप्शन आएगा, इसको आप कंटिन्यू वगैरह कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हमें कैमरा पे डबल क्लिक करने के बाद कोई भी वेरिफिकेशन कोड नहीं मांगा। तो अगर आप में कैमरा जैसे डबल क्लिक करते हैं तो वहाँ वेरिफिकेशन कोड मांगता है, तो आपको ध्यान रखना है वो वेरिफिकेशन कोड मैंने आपको बताया था, नोट करके रख लीजिएगा। वो वेरिफिकेशन कोड यहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। जितने कैमरे आप ओपन करेंगे फर्स्ट टाइम ये आपको करना पड़ेगा। फिर ओके कर दीजिएगा, फिर आपका वेरिफिकेशन कोड नहीं मांगेगा। ये एक सिक्योरिटी कोड होता है, जब आप फर्स्ट टाइम जो है कैमरे को लॉगिन करते हैं, किसी किसी में मांगता है, किसी किसी में नहीं मांगता है। फिर जैसे जैसे अलग अलग कैमरा आप ओपन करेंगे डबल क्लिक करके, तो कैमरे स्टेप बाय स्टेप सारे आपको दिख जाएंगे। जितने चैनल का आपका डीवीआर होगा उतने चैनल आपको वहाँ पे दिख जाएंगे, जितने कैमरे आपके चल रहे होंगे उतने कैमरे यहाँ पे शो कर जाएंगे। तो अब यहाँ पे इस ऐप को हम क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद दोबारा आपको कैसे इसको ओपन करना है देखने के लिए, तो सबसे पहले ऐप को हम यहाँ से बंद कर देते हैं पूरी तरीके से। फिर हम हिक कनेक्ट ऐप को ओपन करेंगे। ऐप ओपन होने के बाद यहाँ पे कैमरे शो कर गए हैं। सिंगल कैमरे, किसी एक कैमरे पे क्लिक करेंगे, डबल क्लिक, फिर उसके बाद स्लाइड करते रहेंगे। सारे कैमरे जितने हमारे लाइव चल रहे होंगे सब यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप दिखाते रहेंगे सारे कैमरे। इसी तरीके से आप लेफ्ट राइट करके सारे कैमरे का व्यू आप अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे सिंगल कैमरा देख सकते हैं। डबल क्लिक करेंगे सारे कैमरे जितने कैमरे का आपका डीवीआर होगा वो सारे कनेक्ट होके आ जाएंगे। तो I hope आपको इस video में डिटेल में जानकारी मिल गई होगी किस तरीके से hikvision कंपनी के CCTV कैमरे को जो हम पहले online करें, online करने के बाद किस तरीके से मोबाइल में कौन सा ऐप डाउनलोड करना है, कैसे रजिस्टर्ड करना है, कैसे हमें उस डिवाइस को ऐड करना है CCTV कैमरे को, फिर कैसे हमें कैमरे को देखना, सब कुछ एक एक चीज़ें मैंने डिटेल में इस video में बता दिया है। और अगर आप जानना चाहते हैं किस तरीके से hikvision कंपनी के CCTV कैमरे को मोबाइल से हम प्लेबैक मतलब पिछली रिकॉर्डिंग कैसे देख पाएँ, तो इसकी एक और video हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो अगर इस video से आपको थोड़ा सा भी सपोर्ट मिला होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल क्लिक कर दीजिएगा और इसके साथ हमें कमेंट जरूर करिएगा और video लाइक करिएगा। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो वो भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।